असलाम अलेकुम वीबर्स देख रहे हैं आप लोग काम ब्रीज कुकिंग चैनल आज मैं आप लोग के लिए लेग करेंगे बख्राइद स्पेशल लाहोरी मतन कढ़ाई तो आई चलते हैं अपने स्पी की तरफ लाहोरी मतन कढ़ाई बनाने के लिए हमको चाहिए 500 ग्रैम मतन एक मीडियम साइस का प्यास रफली चॉप कर लिया था दो अदर्द मीडियम साइस के टिमाटर छे से साथ लेसन की कलिया 1 TSP लाल मेर्च कुटीवी 1 TSP कशवीरे लाल मेर्च 1 TSP हलदी 1 TSP सौल्ट 1 TSP अद रख का पेस्ट मेरे पार साबित अद रख खतम वह गई थी इسलिए मैं अद रख का पेस्ट यूज़ करूणगी 1 TSP यूगर्ट 1 TSP काली मेर्च काली मिश्क का पाउडर वन टीस्पून साबी धनिया इसको मैंने मोटा कूट लिया था हाफ टीस्पून जीरा इसको भी मैंने कूट लिया था अच्छा जी आप इंस्टेंट पॉट के अंदर मैं इसारी चीजें एक साथ गाई दूंगी गोष्ट चला जाएगा प्यास टिमार्टर और लेसन की कभिया यह चली जी जी अतरक का पेस्ट योगर्ट सारा मसाला अच्छा जी यह जो मेरे पास काली मिर्च का पाउडर रहे यह मैं डालूंगी सबसे आखर में अब इन सब को अच्छे से मिक्स करके मैंस में डालूंगी एक कप पारी यह आप लोग देख सकते हैं यह सब मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया था अब मैं इसमें टैन मिनट्स का प्रेशर लगांगी जी वीवर्स यह आप लोग देख सकते हैं गोश्ट तकरीबन 80% गल चुका है और इसमें अभी भी थोड़ा सा पानी पचवाए तो पानी के ड्राय होने तक मैं इसकी अच्छे से भुनाई करूंगी ताकि इसमें जो यह टिमाटर और साबत लहसन और प्यास वगारा था व अब आप लोग देख सकते हैं गोश्ट भी इकल चुका है और इसके अंदर जो साबित प्यास टेमाटर और लैसन वगारा जो मैंने एड़ किया था वह इसमें अच्छे से मिक्स हो चुका है अब मैं इसमें डालूंगी हाफ कप घी और इसको मैं घी के साथ अच्छे से इसकी में भुनाई करेंगी यह वाली कढ़ाई बेसिकली घी और बटर में बनती है लेकिन आप लोगों को अगर कोई हैल्ट इश्यू है तो आप लोग ऑल भी यूज़ कर सकते हैं अब यह आप लोग देख सकते हैं मैंने घी डालके इ अब मैं इसमें डालगूंगी वन टेबल स्पून बटर हाफ टी स्पून काली मर्चों का पाउडर और यह थी मेरे पास हरी मिर्ची इनको मैंने बीच में से इस तरह कट कर लिया था यह भी चली जाएंगी इसमें अच्छे से मिक्स करूंगी और अब मैं इसको तक्रीबन बस दो से तीन मिंट के लिए दम पर छोड़ दूँगी यह आप दो देख सकते हैं चार मिंट हो चुके हैं अब मैं आपको इसको डिशाओड करके दिखाते हूँ जी वीवर्स यह आप देख सकते हैं बहुत ही मज़ेदार और स्पाइसी बकरीद स्पेशल मटन कढ़ाई बनके बिल्कुल तैयार है जरूर ट्राइए कीजेगा अपना फीडबैक दीजेगा मेरे चैनल के सब्सक्राइब कीजेगा मिलती हूँ आप से अपनी नेक्स्ट व